Hello friends, welcome to A to Z knowledge with RUPESH पर। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज internal balence क्या है इसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और कुछ नया सीखते हैं। आंतरिक संतुलन यानी internal balence. प्राचीन अतीत में परम योगानंद सिखाते हैं कि भारत आंतरिक और बाहरी विकास में सर्वोत्कृष्ट संतुलन रखता है। सामग्री, धन और महान आध्यात्मिक संपत्ति औपनिवेशिक काल के दौरान वह संतुलन धीरे धीरे नष्ट हो जाता है। संपत्ति में गिरावट होना बहुत गरीबी उत्पन्न हो गई और उन लोगों का कई परेशानियों का सामना करना पड़ा, जबकि आध्यात्मिक ज्ञान का रखरखाव किया और यहाँ तक कि उसे जबकि आध्यात्मिक ज्ञान का रखरखाव किया और यहाँ तक कि उसे बढ़ाया भी गया। पश्चिम में समान अंतराल के दौरान इसके साथ इसके साथ गति बनाए रखने के लिए बहुत थोड़े आंतरिक आध्यात्मिक विकास की विकास सहित तकनीक और सामग्री धन का मात्रात्मक विस्फोट था। परिणाम स्वरूप पश्चिम नैतिक, सामाजिक और आध्यात्मिक गिरावट से गिरावट से पीड़ित होना प्रारंभ होता है। भारत के महान स्वामियों ने समय के बारे में पहले ही बता दिया था, जब पश्चिम पहले धन का संचय और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रगति द्वारा अपने सर्वोत्कृष्ट संतुलन को पुनः प्राप्त करता है और पश्चिम आंतरिक आध्यात्मिक विकास के द्वारा पहले आने वालों के संतुलन प्राप्त करता है। वो समय अब है। आज भारत तकनीकी और वैज्ञानिक कौशल में और भौतिक खैरियत अपने भाग के साथ अनुकूल स्वेच्छाचारिता से सफल है। समान अवधि के दौरान पश्चिम को दो महान अध्यात्म भागों में किए गए थे, विवेकानंद और यु, योगानंद जैसा जैसा कि भारत में अब है, जहाँ तकनीकी समझ रखने वाले लोगों की एक नई पीढ़ी है और तेज़ी से बढ़ता हुआ एक मध्यम वर्ग भी पश्चिम से। आज के आधुनिक यो, योगी लोगों की एक नई पीढ़ी है, क्योंकि पूर्व पश्चिम पूर्व की नकल उतारने में लगा हुआ है। यह संभव है कि हम एक दूसरे के सामने से गुजरे और रात में दो जहाज़ अनजाने में एक दूसरे के आसपास से गुजर जाते हैं और वो भी एक दूसरे का फ़ायदा उठाए बगैर। यदि हम बात करने के लिए रुके, पश्चिमी योगी कहेंगे वही गलतियाँ मत करो जो हमने की है। हमारे पास अपनी समस्याएँ सुलझाने के लिए तकनीक है, लेकिन हमारा मार्गदर्शन करने के लिए आवश्यक आंतरिक अध्यात्म आध्यात्मिक विकास की कमी है। हमने अपनी तकनीक को बर्बाद किया है या इसके बुरा नुकसान पहुँचाने के लिए इसका इस्तेमाल किया है। हमने बहुत मेहनत की और बहुत लंबे समय तक किया है ताकि हम अच्छा घर, कार, कपड़े और यात्रा प्राप्त कर सकते हैं। हमने इसके लिए बड़ी कीमत चुकाई है। हम तनाव, अवसाद और जीवन में जीवन को खतरे में डालने वाली बीमारियों से पीड़ित हुए हुए हैं। हम अपने प्रियजनों, एक दूसरे से और प्राकृतिक दुनिया से विमुख हुए हैं। हमने इंसान होने के लिए अपने महान कारण खो दिए हैं। पश्चिमी सपनों को पूरा करने के लिए आपकी कोशिशों में भारत के महान आध्यात्मिक गुरुओं की शिक्षाओं से दूर जाने के लिए इतनी भी इतनी तेज़ी से।
तेज़ी मत करो। आपको केवल उनकी बुद्धि के वापस आना पड़ेगा, बिल्कुल उसी तरह जैसा अभी पश्चिम में हो रहा है। चाहे कोई पूर्व से शुरू करे या पश्चिम से, जीवन के मूलभूत तथ्य समान ही रहेंगे। योग यह सिखाता है, जीवन का उद्देश्य ज्ञान, मुक्ति, समाधि है। पश्चिमी की व्यवहारिक दृष्टि के द्वारा राजा योग ज्ञान का उचित पथ प्रदान करते हैं, जिसमें पचास प्रतिशत सही समझ में आता है। और पचास प्रतिशत सही समझ में आता है। और पचास प्रतिशत सही अभ्यास से, जिसमें चिंतन शामिल है, सही समझने में ज्ञान और शक्ति शामिल है। पश्चिमी योगी पतंजलि और शंकरा द्वारा प्रदान किए गए ज्ञान पर और चैतन्य और रामकृष्ण द्वारा सिखाई गई भक्ति और आश्चर्यचकित है। पश्चिमी योगी जान, जानता है इन महान गुरुओं की शिक्षाएँ आंतरिक और बाहरी विकास के बीच सर्वोत्कृष्ट संतुलन स्थापित करती है। हमें भारत माता को इन महान गुरुओं की शिक्षाएँ आंतरिक और बाहरी विकास के बीच सर्वोत्कृष्ट संतुलन शिक्षाएँ और आंतरिक और बाहरी विकास के बीच सर्वोत्कृष्ट संतुलन स्थापित करती है। हमें भारत माता को इस समृद्ध आध्यात्मिक उपहार के लिए धन्यवाद देना चाहिए। इसके माध्यम हम समझे हैं कि आंतरिक ज्ञान और शक्ति के बिना तकनीकें और शक्ति के बिना तकनीकें और धन दौलत कुछ नहीं है। पश्चिम को अपनी तकनीकी और वैज्ञानिक ज्ञान खुले तौर पर पूर्व की धार्मिक शिक्षाओं के बदले देना चाहिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर लिखें। अगर हमारे वीडियो को फेसबुक, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो ज़रूर करें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिले जल्द ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका समय शुभ हो। Thanks for watching this video.